तो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Filmy Chhora में। तो देखो, आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसे डॉक्टर के बारे में जिसके अंदर हवस भरी होती है। हर जगह बस सिर्फ लड़की को पेलना चाहता है, लेकिन ये हवस बाद में प्यार में बदल जाती है। और ये सब कैसा होता है इसके लिए आप वीडियो को लास्ट तक देखो, और जो अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया ना तो यार चैनल को सब्सक्राइब कर लो। तो चलते हैं मूवी की तरफ। तो फिल्म की शुरुआत में हमें टोमेटियो नाम का एक डॉक्टर दिखाया जाता है जो सर्जरी कर रहा होता है। तभी एक नर्स आकर कहती है कि उसकी बेटी एंजेला का एक्सीडेंट हो गया है, जिससे उसके सर पर गहरी चोट आई है। टोमेटियो परेशान हो जाता है, उसके हाथ पैर कांपने लगते हैं। एंजेला को उसी हॉस्पिटल में एडमिट किया जाता है जिसमें टोमेटो सर्जरी कर रहा होता है। टोमेटो उसकी सर्जरी नहीं कर पाता क्योंकि वो उसकी बेटी होती है और वो उसकी सर्जरी नहीं कर सकता, तो वह बाहर खड़े होकर प्रे कर रहा होता और अंदर एंजेला की सर्जरी चल रही होती है। तभी वो खिड़की से बाहर देखता है जहाँ पर बारिश में एक लड़की रेड हील पहनकर बैठी होती है। ये देखकर वो चौंक जाता है और स्टोरी पंद्रह साल फ्लैशबैक में चली जाती है, जहाँ टोमेटियो अपनी वाइफ से मिलने जा रहा होता है और रास्ते में उसकी गाड़ी ख़राब हो जाती है। वो परेशान हो जाता है और मैकेनिक ढूंढने लगता है। वो मैकेनिक ढूंढते हुए एक बार में जाता है जहाँ उसे इटेलिया मिलती है। इटेलिया कहती है कि तुम मेरे साथ चलो, मैं तुम्हें मैकेनिक के पास ले जाती हूँ, और वो उसे मैकेनिक के पास ले जाती है, लेकिन शॉप पर कोई भी नहीं होता है। टोमेटियो को एक कॉल करना होता है, इसलिए इटेलिया उसे अपने साथ अपने घर ले जाती है, जहां टोमेटियो अपनी वाइफ को कॉल करता है, लेकिन कॉल को कोई पिक नहीं करता है। तो फिर टोमेटियो वहाँ से चला जाता है और फिर जाकर बार में बैठकर शराब पीने लगता है। थोड़ी सी ही पीने के बाद वो नशे में हो जाता है और उसे हवस चढ़ जाती है। वो इटेलिया के घर जाता है और ज़बरदस्ती करने लगता है और उसे पेल देता है। अगले सीन में हम टोमेटियो को एल्सा के पास देखते हैं, जो उसकी वाइफ होती है। टोमेटियो हर हफ्ते उससे मिलने जाता है। अगले दिन टोमेटियो इटेलिया से उसको पेलने के लिए माफ़ी मांगता है। इटेलिया उसे माफ़ कर देती है। इसके बाद टोमेटियो को जब हवस चढ़ती तो वो इटेलिया को खूब बजाता। इसी वजह से ठीक से वो काम भी नहीं कर पा रहा था। उसका दिमाग सिर्फ इटेलिया पर रखा था क्योंकि उसे पेलना था। इटेलिया इसको प्यार समझ रही थी, लेकिन वो हवस थी। कुछ दिनों के बाद टोमेटियो की फटके चार हो जाती है जब उसे पता चलता है कि इटेलिया प्रेग्नेंट है। वो इटेलिया के साथ रहने को डिसाइड करता है और वो सोचता है कि मैं अपनी पत्नी को डिवोर्स दे दूंगा। लेकिन जब वो अपनी वाइफ एल्सा के पास जाता है तो उसे पता चलता है कि वो भी प्रेग्नेंट है। अब उसकी और भी ज़्यादा फट जाती है, वो पागल हो जाता है और इटेलिया को अवॉइड करने लगता है। वो अपनी वाइफ का ख्याल रखने लगता है। इटेलिया गुस्से में अपना अबॉर्शन करा लेती है। एक दिन जब टोमेटियो एलिसा के साथ शॉपिंग कर रहा होता है तभी वहाँ पर इटेलिया को देखता है। वो इटेलिया को देखकर चौंक जाता है। तब वो एल्सा को घर भेजकर इटेलिया के पास जाता है और उससे माफ़ी मांगता है। इटेलिया समझ जाती है क्योंकि वो देख लेती है कि एलिसा भी प्रेग्नेंट है और वो बताती है कि वो अब अपने होम टाउन जा रही है। फिर टोमेटियो डिसाइड करता है कि वो इटालिया को छोड़ने जाएगा और टोमेटियो अपनी कार में उसे छोड़ने जाता है। वो एक होटल में खाना खाते हैं जहाँ पर टोमेटियो इटालिया से और भी ज़्यादा प्यार करने लगता है। उसके अंदर और भी ज़्यादा फीलिंग्स आ जाती हैं। अब उसकी हवस प्यार में बदल चुकी थी। फिर वो एक होटल में रुकते हैं जहाँ पर वो एक रूम में लेते हैं और वहाँ पर वो आराम कर रहे होते हैं। तभी अचानक इटालिया के पेट में काफ़ी ज़्यादा दर्द हो जाता है। टोमेटियो उसे हॉस्पिटल ले जाता है, जहाँ पता चलता है कि एक झोला छाप डॉक्टर से एबॉर्शन कराने के चक्कर में एबॉर्शन सही से नहीं हुआ और उसके पेट में ब्लीडिंग है, जिससे कि उसकी जान अब खतरे में है। फिर टोमेटियो उसका ऑपरेशन करने का डिसाइड करता है और उसका ऑपरेशन करता है। बीच में इटालिया को होश भी आता है, लेकिन इसके बाद वो इटालिया मर जाती है। टोमेटियो काफ़ी ज़्यादा परेशान हो जाता है, काफ़ी ज़्यादा टूट जाता है और इटालिया के फ्यूनरल के बाद टोमेटियो सोच रहा होता है कि ये सब उसकी वजह से हुआ, वो अपने आप को दोषी समझता है। फ्यूनरल के बाद उसकी लाल हील रह जाती है जो हॉस्पिटल वाले टोमेटियो को देते हैं, जो फ्यूनरल में उसके साथ नहीं जा पाई थी। और वही लाल हील पहने लड़की को देखकर टोमेटियो को शौक लगा और वो उसके ख्यालों में डूब गया, उसको इटालिया की याद आ गई। फिर प्रेजेंट का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर नर्स टोमेटियो को बताती है कि अब उसकी बेटी ठीक है, वो ख़तरे से बाहर है। टोमेटियो अब चैन की सांस लेता है। फिर वो उस लाल हील को उसी हॉस्पिटल कैंपस में छोड़कर चला जाता है और यही मूवी ख़त्म हो जाती है। तो दोस्तों ये थी हमारी मूवी। तो मूवी आपको कैसी लगी ये comment करके बताओ, और जो अगर आपको वीडियो पसंद आया हो ना तो वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में एक और धमाकेदार मूवी के साथ, तब तक के लिए।